तो गाइज़ अगर आप सभी के पास Redmi Note 9 Pro का फ़ोन है या तो फिर और कोई भी मॉडल का डिवाइस है Redmi का ही, तो अगर आपके फ़ोन में बहुत ही ज़्यादा दोस्तों एडवर्टाइज आता है, बहुत सारे एड्स आपको अपने फ़ोन में देखने को मिलते हैं, तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं दोस्तों कि कैसे आप सभी लोग इस ऐड को यहां पे अपने फ़ोन से रिमूव कर पाएंगे, जिससे आपके फ़ोन में कोई भी एड्स शो नहीं होंगे। तो इस तरीके से अगर आपके फ़ोन में बहुत ज़्यादा ऐड आता है तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आपको इसको हटाना है। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको एड्स को यहां पे रिमूव करना है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करनी है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है और दोस्तों यहाँ पे ऊपर की ओर स्लाइड करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे लिखा रहता है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्लाइड करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाती है अथोराइजेशन एंड रिवोकेशन का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एम एस ए करके एक ऑप्शन शो होता है, तो आपको दोस्तों इस ऑप्शन को आपको डिसेबल कर देनी है। तो आपको सबसे पहले इस ऑप्शन को डिसेबल कर देनी है। जैसे ही आप सभी लोग एम एस ए का ऑप्शन इस तरीके से यहाँ पे डिसेबल करते हैं, अगर आपके फ़ोन में इस तरीके से ऑन रहेगा तो आप उसको डिसेबल कर लीजिए। और दोस्तों डिसेबल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ऊपर की ओर फिर से स्लाइड करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे में गेट एप्लीकेशन का ऑप्शन आता है, तो आपको इसका भी परमिशन जो है इस तरीके से अलाउ मतलब कि रिमूव कर देना है। तो आप थोड़ी देर वेट करेंगे यहाँ पे फाइव सेकेंड, तो उसके बाद जो है ये जो परमिशन है वो बंद हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है अपने फ़ोन में सेटिंग करिए और सेटिंग करने के बाद दोस्तों इतना सेटिंग अगर आप सभी लोग कर लेते हैं तो आपके फ़ोन में कोई भी एडवर्टाइज़ यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, जो कि बहुत सारा Redmi के फ़ोन में देखने को मिलता है, बहुत सारे एडवर्टाइज आता है, तो वो जो एडवर्टाइज है वो आपके फ़ोन में देखने को नहीं मिलेगी। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।